हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। आज के इस video में मैं आप लोगों के साथ में कॉलर की कटिंग एंड स्टिचिंग शेयर कर रही हूँ। यहाँ पर ये गाउन मैंने रेडी की थी, इसका फुल डिटेल वीडियो मेरे चैनल पर है। यहाँ पर अपर पार्ट मैंने ले लिया है क्योंकि हम कॉलर नेक बना रहे हैं तो बैक वाला पार्ट एक इंच लंबा लिया है मैंने और फ्रंट वाला पार्ट एक इंच बैक पार्ट से छोटा रहेगा। यहाँ पर नेक विड्थ ले रही हूँ थ्री इंचेस, आप सवा तीन इंच या साढ़े तीन इंच भी ले सकते हैं, जितनी भी आप ब्रॉडनेस रखना चाहते हैं उतनी आप ले लीजिएगा। अब यहाँ पर हाफ इंच मैंने जो शोल्डर डाउन करने के लिए निशान लगाया था उसे स्केल से मिला लिया है और अब इसके बाद में हमने ये जो निशान लगाया है इसे हम कट कर लेंगे। इसके अपर पार्ट में सिर्फ मैं आज आप लोगों को जो कॉलर है वो लगाना बताऊंगी कि किस तरह से आसानी से आप उसकी कटिंग एंड स्टिचिंग कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो फ्रंट पार्ट है उसमें नेक की लंबाई मैं ले रही हूँ थ्री इंचेस और अब एक बॉक्स मैं यहाँ पर तैयार कर लूँगी। आप इसे भी सवा तीन या साढ़े तीन इंच ले सकते हैं। अब मैं यहाँ पर राउंड शेप दे दूँगी। बैक पार्ट जो कि एक इंच मैंने लेंथ में ज़्यादा रखा है वहाँ से भी हम कर्व देते हुए राउंड शेप दे देंगे बैक पार्ट में और फिर उसके बाद में हम इन दोनों ही नेक की कटिंग कर लेंगे। डिटेल में अगर आप देखना चाहते हैं किस तरह से मैंने इसकी कटिंग एंड स्टिचिंग की थी तो यहाँ पर आई बटन पर मैं लिंक दे दूँगी, आप एक बार उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। डिटेल में आप समझ सकेंगे कि मैंने किस तरीके से इसकी कटिंग की है। इसका जो फ्रंट पार्ट है वो मैंने कुछ इस तरीके से रेडी कर लिया है। इसका नेक मैंने बना लिया है और इसमें लूप और बटन लगाकर यहाँ पर इस तरह से फ्रंट पार्ट जो है रेडी कर लिया है। इसका भी एक सेपरेट वीडियो मैंने शेयर किया है, आप उसे भी देख सकते हैं अगर सिर्फ आप ये नेक बनाना सीखना चाहते हैं तो। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ हमें लगानी है कॉलर, तो इसके लिए मैं इसे इस तरह से फोल्ड कर कर रख लूँगी। तो आपको इसे खींच कर नहीं रखना है, बिल्कुल नॉर्मली आपको इसे पकड़ कर इस तरह से फोल्ड करना है और फिर उसे रख लेना है इस तरह से। मैंने इसे फोल्ड करके रख लिया। ये फ्रंट पार्ट है और ये है बैक पार्ट। और अब हमें नेक की राउंडनेस देखनी है कि कितनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फोल्ड करके रखा हुआ है। इसी तरह से आपको फोल्ड करके रखना है अपर पार्ट को। अब यहाँ से इंच टेप रखनी है और बिल्कुल इस तरह से धीरे धीरे कर्व देते हुए आपको इसकी मेजरमेंट देखनी है। तो यहाँ पर 8.5 इंच में एक लाइन ज़्यादा आ रहा है, मैं इसे साढ़े आठ इंच मानकर ही चलूँगी, एक लाइन से उतना फ़र्क नहीं पड़ेगा। यहाँ पर मैंने ले लिया है बकरम, आप पेपर पेस्टिंग ले सकते हैं। और अब मैंने इसे देखिए फोल्ड कर लिया है, फोल्ड करके कुछ इस तरह से रखा है। अब इसके बाद में मैं यहाँ पर पहले स्केल से सीधी लाइन बना लूँगी और उसके बाद में हम इसकी मार्किंग करेंगे। तो आपने जैसे देखा था मेरे मेजरमेंट में जो नेक की राउंडनेस आई थी वो आई थी 8.5 में एक लाइन ज़्यादा, तो मैं इसे साढ़े आठ ही मानूंगी। उसमें माइनस वन इंच करेंगे तो हो जाएगा साढ़े सात इंच, यानी कि सेवन पॉइंट फाइव इंच पर हम निशान एक लगा लेंगे। अब इस निशान को यहाँ ऊपर हमें सीधा स्केल से इस तरह से मिला लेना है और अब इसके बाद में यहाँ से जितनी हमने चौड़ाई ली थी गले की, जैसे कि मैंने थ्री इंच ली थी तो मैं यहाँ पे थ्री इंच पर निशान लगा दूँगी। आपने सवा तीन इंच लिया होगा या साढ़े तीन इंच, तो आप उतने पे निशान लगाइएगा। अब यहाँ से हल्का सा हमें इस तरह से कर्व देना है और कर्व देते हुए यहाँ पर इस लाइन पर मिला लेना है। तो आप देख सकते हैं मैंने किस तरह से कर्व दिया है। अब यहाँ पर हमारी जितनी नेक की राउंडनेस आई थी, जैसे कि मेरे इसमें साढ़े आठ इंच आई थी, तो मैं साढ़े आठ इंच पर एक निशान यहाँ पर बना लूँगी। आपके मेजरमेंट में जितने भी आई होगी राउंडनेस उतना आपको ले लेना है। और अब इसके बाद मैं यहाँ से इस तरह से तिरछी में एक लाइन बना लूँगी। अब हमें लेना है जितनी भी चौड़ी आप लेना चाहते हैं इस कॉलर की चौड़ाई, आप उतने पे निशान लगाइएगा। अगर मान लीजिए आप एक इंच रखना चाहते हैं तो एक इंच ले लीजिएगा। मैं यहाँ पे zero point seven five inch रख रही हूँ, तो अगर आप भी उतना रखना चाहते हैं तो रख के यहाँ पर उतने पर ही हमें मार्क करते जाना है। तो ये मैंने पूरी मार्किंग कर ली है ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव इंच पर, और अब मैं इसे मिला लूँगी इस तरह से। और ये हमारा कॉलर का जो शेप है आप देख सकते हैं कितनी आसानी से ये बन चुका है। यहाँ पर ये राउंड शेप मैंने दे दिया है कॉलर के लिए। अब हमें इसकी कटिंग करनी होगी। कटिंग करते टाइम आपको ध्यान रखना है कि आप पिन ज़रूर लगा लीजिएगा, वरना आपका जो शेप है कॉलर का वो उतना अच्छा नहीं बनेगा। तो इस तरीके से देखिए कि कितनी परफेक्ट तरीके से हमारी कॉलर रेडी हो चुकी है। अब इस कॉलर को मैंने पेस्ट कर लिया है फैब्रिक के उल्टे तरफ में। यहाँ पर दो फैब्रिक आपको लेने हैं, अंदर की तरफ में सीधा वाला पार्ट रहेगा। अब यहाँ से बिल्कुल किनारे से हमें इसे स्टिच करना है, दोनों एंड्स में भी हमें स्टिच करना होगा। दोनों ही एंड्स को स्टिच करते हुए हम यहाँ पर बीच से भी पूरा बिल्कुल किनारे से स्टिचिंग कर लेंगे। जो हमारी पेपर पेस्टिंग है या बकरम है उसके किनारे से हम इसमें स्टिचिंग पूरी लगा लेंगे। देखिए यहाँ पर मेरी स्टिचिंग पूरी हो चुकी है। यहाँ से लेकर के मैंने इस एंड तक पूरा स्टिच कर लिया है। अब मैं यहाँ पर हाफ इंच फैब्रिक छोड़ते हुए कटिंग कर लूँगी। जैसे कि हम कोई नेक तैयार करते हैं ना, उसी तरीके से हाफ इंच छोड़ते हुए आपको इसे कट कर लेना है। और फिर उसके बाद में यहाँ पर जो हमने हाफ इंच फैब्रिक छोड़ा है वहाँ पर हमें छोटे छोटे से कट्स लगा लेने हैं ताकि फिनिशिंग के साथ हमारी कॉलर जो है रेडी हो सके। नीचे से भी सिलाई का मार्जिन छोड़ते हुए हम यहाँ पर कटिंग कर लेंगे। इस तरीके से पूरा जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट मैंने कर लिया है। अब यहाँ पर आपको ये ऊपर वाली जो लेयर है फैब्रिक की उसे इस तरह से पलट कर इसके ऊपर आप चाहे तो स्टिचिंग कर सकते हैं, चाहे तो आप प्रेस से उसे प्रेस कर सकते हैं ताकि वहाँ पर वो अच्छे से फोल्ड हो सके। अब उसके बाद में हमें इसे पलट लेना होगा। जो हमारी कॉलर है यानी कि सीधे वाले साइड जो है अब हमारे ऊपर की तरफ में आ जाएंगे सीधे साइड में। कॉर्नर्स को अच्छे से निकालने के बाद में देखिए मैं क्या करने वाली हूँ। यहाँ पर ये जो फैब्रिक है उसे, क्योंकि ये रियॉन का फैब्रिक है तो उतने अच्छे से ये फोल्ड नहीं हो पा रहा था, तो मैं इसे एक बार अच्छे से प्रेस कर लूँगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से हमारी कॉलर जो है ये परफेक्ट तरीके से रेडी हो चुकी है। जैसा कि मैंने कहा था नीचे वाला एक जो फैब्रिक है, एक लेयर, उसे हम इस तरह से फोल्ड करते हुए प्रेस कर सकते हैं या स्टिच कर सकते हैं। क्योंकि ये रियॉन फैब्रिक है इसीलिए मैं इसके ऊपर स्टिचिंग कर रही हूँ, लेकिन बाद में इस स्टिचिंग को हम जो है निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मेरी जो कॉलर है वो रेडी हो चुकी है पूरी तरीके से। ये कुछ इस तरीके की दिख रही है। यहाँ पर मैंने स्टिचिंग की है जो कि मैं बाद में निकाल लूँगी। और ये इस तरह से हमारा एक पार्ट जो है बाहर की तरफ निकला होगा जिसके ऊपर की हमें स्टिचिंग करनी होगी। अब यहाँ पर हम सेंटर मार्क करेंगे। तो यहाँ पर कॉलर को मैंने इस तरह से फोल्ड कर लिया है और यहाँ पर मार्क कर लिया है सेंटर को। अब इसके बाद में हमें लेना है जो हमारा मेन चोली वाला पार्ट है उसे मैंने ले लिया है। और क्योंकि बैक पार्ट में हम इसे लगाना स्टार्ट करेंगे तो बैक पार्ट में ही मैं यहाँ पर सेंटर का निशान लगा रही हूँ। फोल्ड कर लिया है मैंने इसे और उसके बाद में सेंटर की मार्किंग मैंने कर ली है। अच्छे से थोड़ा डार्क कर लेंगे। उल्टा मैंने इसे रखा हुआ है और उसके ऊपर आप देख सकते हैं ये जो कॉलर है इसे हम सेंटर से सेंटर मिलाते हुए इस तरीके से रखेंगे और फिर यहाँ पर हम स्टिच करेंगे। एक बार आप इसे लगाकर भी देख लीजिएगा कि सामने तक आपकी पूरी जो कॉलर है वो अच्छे से आ रही है कि नहीं। तो आप ये देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट नाप की जो है मेरी कॉलर बन चुकी है। मैं इसे स्टार्टिंग से लगाना स्टार्ट कर रही हूँ क्योंकि मेरी बिल्कुल परफेक्ट बनी है। सेंटर से सेंटर मिला के रखना है। वहाँ पर मैंने पिन लगा ली है ताकि इधर उधर मेरी जो कॉलर है वो ना हो। और फ्रंट पार्ट का जो कॉर्नर है वहाँ से मैंने इसे स्टार्ट किया है लगाना। आप चाहे तो सेंटर से स्टार्ट कर सकते हैं या स्टार्टिंग से स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपकी कॉलर बिल्कुल इसी तरीके से परफेक्ट बनी है, कुछ छोटी बड़ी नहीं हुई है, तो आप आराम से इसे स्टिच कर पाएंगे। तो इस तरफ से देखिए मेरी जो स्टिचिंग है कॉलर की पूरी हो चुकी है। ये इस तरह से मैंने स्टिच कर लिया है। अब हमें क्या करना है, तो अब ये देखिए जो स्टिचिंग हमारे इस तरफ में दिख रही है बाहर की तरफ, अंदर के साइड से तो ये पूरा फिनिशिंग के साथ में रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं कोई स्टिचिंग नज़र नहीं आ रही है। अब जो बैक पार्ट में हमें स्टिचिंग नज़र आ रही है पीछे की तरफ में, हम इस कॉलर को इस तरह से फोल्ड करेंगे और उस स्टिचिंग को इसके अंदर करते हुए यहाँ पर हम इसके बिल्कुल किनारे से, कॉलर के बिल्कुल किनारे से हमें स्टिचिंग करनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टिचिंग को मैं अंदर करूँगी। जो हमारी अभी हमने सिलाई लगाई थी उसे अंदर की तरफ करते हुए इसके ऊपर इस तरह से कॉलर को रखेंगे और बिल्कुल किनारे से इसके हम स्टिचिंग करना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस किनारे से हमें पूरी स्टिचिंग इसकी कर लेनी है कॉलर की। कॉलर की स्टिचिंग के साथ ही हमारा ये जो कॉलर वाला नेक डिज़ाइन है ये रेडी हो चुका है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसकी मैंने एक प्लीटेड गाउन बनाई है, बिल्कुल मार्केट जैसी परफेक्ट तरीके से बनाना मैंने इसे बताया है। तो अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो एक बार मेरे चैनल पर विजिट कीजिएगा और आई बटन पर भी मैंने उसकी लिंक दे दी है। यहाँ पर देखिए कॉलर कुछ इस तरह से बन चुकी है, नेक हमारा कुछ इस तरह से रेडी हो चुका है। तो अगर ये वीडियो आपको थोड़ा भी पसंद आता है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और लास्ट में आप यहाँ पर ये इसकी पिक देख सकते हैं कि कितना अच्छा लग रहा था। Thank you for watching.